हरे कृष्णा। श्रीमद् भागवतम से आज हम श्री Prahlad Maharaj ने अर्पण की हुई नरसिंहदेव के लिए जो प्रार्थना है, उनके बारे में कुछ चर्चा करेंगे। श्रीमद् भागवतम में भक्तों ने द्वारा अर्पण की जो प्रार्थना है, इनका बहुत महत्व है। भक्तों की यह प्रार्थना है हमें सिर्फ भक्ति में ही उत्साह या प्रेरणा नहीं देती, लेकिन साथ साथ हमारे भौतिक जीवन की जो समस्या है और जो संघर्ष हम कर रहे हैं, उसमें भी जीत हासिल करने के लिए बहुत सारी सीख हमें दी जाती है। Prahlad Maharaj किन प्रार्थनाओं में से हम 21 प्रभावशाली प्रार्थनाओं के बारे में चर्चा करेंगे। उसमें से सबसे पहला श्लोक जो Prahlad Maharaj नरसिंहदेव को अर्पण करते हैं वो इस प्रकार से है। श्री प्रहलाद उवाच ब्रह्मादयः सुरगणा मुनयोऽथ सिद्धाः सत्वैकतानुगतयो वचसां प्रवाहै नाराधितुं पुरुगणै अधुनापि पिप्रो किं तोष्टुमर्हति समे हरिरुग्रजाते। Prahlad Maharaj इस प्रार्थना में कह रहे हैं, हे नरसिंहदेव, मेरी कोई योग्यता नहीं यहाँ पर आपको प्रार्थना अर्पण करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर ब्रह्मादय सुरगणा, ब्रह्मा आदि देवतागण, इन्होंने बहुत प्रयास करने के बाद भी ये आपको संतुष्ट नहीं कर पाए। तो फिर मैं एक छोटा सा बालक जो इनसे शक्ति में कम हूँ, भक्ति में छोटा हूँ, अनुभव में कम हूँ, तो फिर मेरी प्रार्थनाओं से भला मैं आपको संतुष्ट कैसे कर सकता हूँ। हमारे जीवन में भी जब हमें कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जाती है या कोई बड़ा कार्य हम करने जाते हैं, तो कई बार हमारी क्षमता को देखकर हमारे मन में संदेह उत्पन्न हो सकता है। अब ये संदेह Prahlad Maharaj को उत्पन्न इसलिए हुआ क्योंकि वह तुलना कर रहे हैं कि मेरे पहले जिन्होंने ये कार्य किए उन्होंने कितने बड़ी मात्रा में और कितनी बड़ी सफलता के साथ ये किया है। जो ब्रह्मा जी और आदि सुरगण है, ये शक्तिशाली है। इनकी शक्ति अगर देखा जाए तो अलग-अलग इस भौतिक प्रकृति के जो तत्व है उन तत्वों को नियंत्रण करने वाले देवता है। और ये सारे देवता जहाँ पर हार चुके हैं वहाँ पर Prahlad Maharaj को कहा जा रहा है कि अभी आप प्रयास कीजिए, आप नरसिंहदेव को शांत कीजिए। तो Prahlad Maharaj कह रहे हैं ये तो बहुत सत्वगुण में पले बड़े देवतागण है और मैं तो असुर परिवार में जन्मा हूँ। इन लोगों के पास बहुत श्रुति या बहुत ज्ञान है और बहुत ही सुंदर श्लोकों में उन्होंने नरसिंहदेव को प्रार्थना अर्पण की है। मैं दैत्य परिवार में हूँ, शंडामर्ग के स्कूल में पढ़ा हूँ, भला मुझ में क्या योग्यता होगी। और अपने इस आत्मविश्वास को कम पाते हुए Prahlad Maharaj कह रहे क्या मैं कर पाऊंगा। लेकिन विरोधाभास ये है कि Prahlad Maharaj फिर भी नरसिंहदेव के सामने खड़े हैं और हाथ जोड़ के अपनी प्रार्थनाएं अर्पण कर रहे हैं। एक तरफ बोल रहे हैं कि मुझ में आत्मविश्वास नहीं है, मैं डिस्क्वालिफाइड हूँ, लेकिन दूसरी तरफ उनके अंदर बहुत आत्मविश्वास और कॉन्फिडेंस दिख रहा है क्योंकि वो प्रार्थना अर्पण करने के लिए तैयार हो चुके हैं।
इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स और नम्रता, इन दोनों में ये फ़र्क है। इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स मतलब जहाँ पर हम अपनी क्षमता को देखते हुए, दुनिया के बाकी शक्तिशाली लोगों के साथ तुलना करते हुए जो अपनी शक्ति को कम पाते हैं तो हम अपना आत्मविश्वास खो देते हैं। क्या मैं कर पाऊंगा, क्या मुझसे होगा, क्या मुझे सफलता मिलेगी, ऐसे कई सारे प्रश्न और संदेह हमारे मन में उठ जाते हैं। Prahlad Maharaj के मन में भी ये प्रश्न उठे, लेकिन हम देख रहे हैं लेकिन हम देख रहे हैं कि भले ही Prahlad Maharaj के मन में ये सारे संदेह है, लेकिन फिर भी वो कार्य करने के लिए तैयार है। कार्य करने के लिए तैयार क्यों है? क्योंकि वो देख रहे हैं कि भले ही मुझ में क्षमता नहीं है, लेकिन जिन भगवान की सेवा में करने जा रहा हूँ, प्रार्थना के द्वारा मैं उनकी कृपा और उनकी शक्ति का आह्वान कर सकता हूँ। अपने जीवन में अपनी क्षमता के साथ अपने आप को कर्ता मानकर जब तक हम चलते हैं, तब तक कभी हारते हैं, कभी जीतते हैं और अपने आत्मविश्वास को खो देते हैं। लेकिन Prahlad Maharaj सिखा रहे, जब हम कोई कार्य करने जाए और सिर्फ हमको नहीं लेकिन भगवान की भी हस्ताक्षेप को देखें, उनकी शक्ति को देखें और उनके शक्ति के साथ संपर्क में आकर उन उसकी शक्ति का हम जब अपने जीवन में अभिनंदन करेंगे, उसका स्वागत करेंगे, तब हम अपनी शक्ति से आगे चले जाएंगे। जीवन में जब हम संघर्ष करते हैं, संघर्ष दो प्रकार के होते हैं, नकारात्मक संघर्ष और सकारात्मक संघर्ष। नकारात्मक संघर्ष मतलब जहां पर हम सिर्फ समस्याओं के बारे में सोचते रहते हैं, हमारे इर्द गिर्द जो ईर्ष्यालु लोग हैं उनके बारे में सोचते रहते हैं, परिस्थितियों को बदलने का प्रयास करते हैं और दिन भर इन नकारात्मक चीज़ों को जो हम सोचते रहते हैं उनको सुलझाने का प्रयास करते हैं। धीरे धीरे हमारी शक्ति क्षीण होती होती है। ये हो गया नकारात्मक संघर्ष। सकारात्मक संघर्ष वो है जहां पर व्यक्ति न कि सिर्फ समस्याओं को देखता है, लेकिन साथ साथ जब उसे समझ में आता है कि मेरी शक्ति इन समस्याओं को सुलझाने में कम है, तब वो अपने से बड़ी जो शक्ति है भगवान, उनकी शक्ति के साथ अपना संबंध लगाता है। प्रार्थनाएं ये वो टेक्नोलॉजी है, ये वो साधन है जिसके द्वारा हम भगवान की शक्ति का अपने जीवन में स्वागत करते हैं। इसलिए श्रीमद् भागवत की इन प्रार्थनाओं में बहुत शक्ति है। जब इन प्रार्थनाओं को हम सीखेंगे, पढ़ेंगे और अपने जीवन में लागू करने का प्रयास करेंगे, तब हम अपने शक्ति से ज़्यादा कार्य कर पाएंगे, क्योंकि अभी हम अपने जीवन में भगवान की शक्ति का स्वागत कर रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ के संस्थापक आचार्य एसी भक्तिवेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद उनहत्तर साल की उम्र में कार्गो शिप में बैठकर अमेरिका चलने लगे। मन में ध्येय था कि इस भक्ति के आंदोलन को लेके जाऊंगा और पूरी दुनिया में क्रांति बढ़ाऊंगा। लेकिन ये क्रांति करने के लिए जब वो अपने आप के अंदर की क्षमताओं को परखते हैं तो उनको पता चलता है कि ना मुझ में भक्ति है, ना मैं वेद जानता हूँ। तो अपनी नम्रता में वो कहते हैं कि मुझ में शक्ति नहीं है कि मैं दुनिया को बदल पाऊँ। लेकिन अपनी उस उसी कविता में वो कहते हैं कि भले ही मुझ में शक्ति नहीं है, लेकिन हे भगवान, आपकी कृपा के ऊपर मुझे भरोसा है। और वो प्रार्थना अर्पण करते हैं कि आप शक्ति दीजिए कि जिससे मेरे शब्द इन लोगों के हृदय को परिवर्तन कर सके।
वही भक्तिवेदांत स्वामी जो सत्तर साल की उम्र में अमेरिका पहुंचे तो अगले दस सालों में पूरी दुनिया में परिवर्तन लेके आए और भक्ति की एक क्रांति उन्होंने दुनिया में मचाई। ये उदाहरण प्रस्तुत करता है हमारे सामने कि जब हम प्रार्थनाएं अर्पण करते हैं, ये प्रार्थनाएं हमें हमारी शक्ति से आगे लेके जाती है। तो प्रार्थनाएं अर्पण करने में बड़ी आसान है, लेकिन उनके अंदर जो शक्ति है वो बड़ी दिव्य है। तो आइए Prahlad Maharaj से हम शिक्षा लें कि हम सिर्फ अपनी क्षमताओं को देखकर इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स या नकारात्मक न्यूनगंडता में न चले जाएं, लेकिन भगवान की शक्ति में भरोसा रखते हुए, प्रार्थना अर्पण करते हुए उनकी शक्ति का अपने जीवन में स्वागत करें और दुनिया में कोई बड़ा कार्य हम सिद्ध कर पाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।